Welcome back to your own channel Write On. बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। जैसे कि थंबनेल से आप सबको क्लियर हो रहा है कि Math Master Cadre के लिए तैयारी कैसे करें, शुरुआत कहाँ से करें, Books कौन सी होनी चाहिए, सेल्फ स्टडी करें और coaching लें, मॉक टेस्ट कहाँ से मिलेंगे, अ लॉट ऑफ थिंग्स, हम कौन सा सब्जेक्ट देने के लिए एलिजिबल है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके माइंड में होते हैं और उन सब क्वेश्चंस का आंसर आपको इस एक पर्टिकुलर वीडियो में मिल जाएगा। जैसे कि थंबनेल ही बहुत कुछ बता रहा है कि मैथ्स, Math Master Cadre के लिए एक कंप्लीट strategy आपके साथ शेयर की जाएगी, कैसे हम तैयारी करेंगे, इस चैनल पे आपको क्या-क्या अवेलेबल मिलेगा, सेल्फ स्टडी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, तो बिल्कुल स्टार्ट करते हैं, कोई टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, Write-On के साथ आगे बढ़ते हैं। तो लेट्स गो। छोटी सी एक रिक्वेस्ट है आगे बढ़ने से पहले, TELEGRAM GROUP को जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ तो TELEGRAM GROUP एक ज़रिया है जिससे आपको हर एक अपडेट मिलती है। डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक अवेलेबल है। कोई भी लाइव क्लास हो, इन्फॉर्मेशन हो, टाइमिंग हो लाइव क्लासेस की। अब हम नया कोर्स शुरू करने जा रहे हैं Math Master Cadre का full syllabus, जिसमें हम डिस्कस करेंगे और उस सब की जो इन्फॉर्मेशन है, अपडेट है, रेगुलर लाइव क्लासेस के लिंक है, वो सब कुछ आपको TELEGRAM GROUP पर ही सेंड किया जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सो जल्दी जल्दी ज्वाइन करें और लेट्स स्टार्ट आज का टॉपिक। उससे पहले आप सबको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, जो भी स्टूडेंट्स अभी अभी पी एस टेट क्लियर करके आए हैं उन सबको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। I know अभी रिजल्ट नहीं आया, आंसर की नहीं आई, बट एग्ज़ाम देने के बाद यूट्यूब से आपने अपना आंसर की मिला लिया होगा। मतलब आफ्टर एग्ज़ाम हमको क्लियरली कहीं ना कहीं एक पता चल जाता है कि हाँ जी मेरा एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि आप एक सीढ़ी चढ़ चुके हैं, अब अगले स्टेप की बारी है, तो बहुत बहुत स्वागत है आपका और कॉन्ग्रेचुलेशंस अगेन कि आप थोड़ा सा और आगे बढ़ते हुए अब आप master cadre की तैयारी करें और उस एग्ज़ाम को क्रैक करने के बाद आप जल्दी ही क्या होंगे, अपनी गवर्नमेंट सीट पर होंगे, अपनी गवर्नमेंट टीचर की सीट पर होंगे, जो आपका एक सपना है, राइट। तो चलें आगे बढ़ते हैं। Congratulations again, don't forget to like, subscribe and share. ये बहुत ज़रूरी है, मेरी फीस है, इतना आपको करना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब नहीं किया then press the button and share तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने फ्रेंड्स को करें जो अभी भी कंफ्यूज हैं कि तैयारी कैसे शुरू की जाए, क्योंकि ये वीडियो बहुत सारे आपके डाउट्स क्लियर करने वाली है। चलो तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं कि क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन। सबसे पहला डाउट, जब हम एग्ज़ाम दे के निकलते हैं तो हमें डाउट होता है कि अब हमें अगला एग्ज़ाम देना है, उस एग्ज़ाम के लिए हमें क्या करना है, कौन से सब्जेक्ट में हम एग्ज़ाम दे सकते हैं, a lot of questions are there. तो सबसे पहली बात तो क्योंकि हम लोग यहाँ पे, अ, मेन सब्जेक्ट हमारे छः सब्जेक्ट होते हैं, SST, math, Punjabi, Hindi, English and science. तो ये सारे सब्जेक्ट होते हैं जिसका मास्टर, master cadre एग्ज़ाम आप आगे दे सकते हैं। म्यूज़िक भी होता है but that all are secondary, but अब फ़िलहाल हम इन सब्जेक्ट्स की बात करते हैं। तो सबसे पहली बात, एक कंडीशन आपको पता होनी चाहिए कि अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट का master cadre देना है तो ग्रेजुएशन में आपका वो सब्जेक्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। ग्रेजुएशन में वो आपका सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट होना चाहिए, तो आप उसका master cadre दे सकते हैं। और बीएड में भी आपके पास टीचिंग सब्जेक्ट जो मेन होता है, फॉर एग्जांपल मैथ साइंस है, तो अगर आप बीएड विद मैथ साइंस कर रहे हो तो आपके पास दो मेन सब्जेक्ट होते हैं, teaching of mathematics and teaching of science, बाकी कंपलसरी सब्जेक्ट्स होते हैं, तो वो आपके पास होना ज़रूरी है, तभी आप master cadre दे सकते हैं। मतलब अगर आप एसएसटी का master cadre देना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन में आपके पास एसएसटी के सब्जेक्ट लाइक पॉलिटिकल, हिस्ट्री होना ज़रूरी है और बीएड में भी आपका कॉम्बिनेशन एसएसटी होना चाहिए। मैथ अगर आप देना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन में आपके पास मैथ्स होना ज़रूरी है। अब बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके पास ओनली मैथ्स होता है, जैसे कि मैं। ओनली मैथ्स का मतलब क्या हो गया कि मेरे पास इकोनॉमिक्स था, मैथ था, क्योंकि इकोनॉमिक्स का, अ, master cadre नहीं होता, वो प्लस वन प्लस टू का सब्जेक्ट है, उसका लेक्चर कैडर होता है, तो मैं सिर्फ और सिर्फ मैथ का ही एग्ज़ाम दे सकती हूँ और कोई एग्ज़ाम मैं नहीं दे सकती। सेकेंडली अगर हम बात करें, वो स्टूडेंट्स होते हैं जो साइंस स्टूडेंट कहलाते हैं। साइंस स्टूडेंट कौन से होते हैं? वो स्टडी करते हैं math, physics, chemistry, like this. तो ये भी हमारे साथ, हमारे साथ मैथ का एग्ज़ाम, इंडिविजुअल एग्ज़ाम जिसमें सिर्फ और सिर्फ मैथ के ही क्वेश्चंस आते हैं, वो दे सकते हैं। क्यों दे सकते हैं? क्योंकि इन्होंने ग्रेजुएशन में भी मैथ्स पढ़ा है एज अ मेन सब्जेक्ट और बी, अ, बी एड में भी इनके पास टीचिंग ऑफ मैथमेटिक्स था। तो कहने का मतलब अगर आपने ग्रेजुएशन में और टी-, अ, बी एड में वो सब्जेक्ट पढ़े हैं तो आप दे सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके पास मैथ के साथ एक इलेक्टिव सब्जेक्ट होता है, elective English, elective Punjabi, elective Hindi, they can give the master cadre for these subjects too. मतलब अगर मैं सिर्फ मैथ के साथ इकोनॉमिक्स न लेकर मैं कहूँ कि मेरे पास एक मैथ था और एक इलेक्टिव इंग्लिश थी, तो मैं दो master cadre दे सकती हूँ, एक मैथ का और एक इंग्लिश का। सो क्लियरली आपको आई होप क्लियर हो गया होगा, इसी के साथ सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे कि ग्रेजुएशन और बीएड में जो आपके पास सब्जेक्ट थे वो उनका आप master cadre दे सकते हो। इजी सिंपल, तो सारे डाउट्स क्लियर हो गए। एक और मैं बता दूं, हर एक सब्जेक्ट में क्या होता है, 150 क्वेश्चंस होते हैं। एसएसटी में 150 क्वेश्चन होंगे एसएसटी के, अ, मैथ में 150 क्वेश्चन होंगे मैथ के, पंजाबी में 150 क्वेश्चन होंगे पंजाबी के। सिमिलरली बट साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें, in next, uh, slide I will explain, science एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें 150 क्वेश्चन जो हैं वो किसके होते हैं, वो 3 पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। देखो साइंस आपके पास मेडिकल और नॉन मेडिकल को मिला के 5 सब्जेक्ट होते हैं।
Physics, chemistry, math, zoology, one more, है ना। तो आप क्या करते हो, क्योंकि आपके पास साइंस का master cadre देने के लिए कोई भी थ्री सब्जेक्ट आपको चूज़ करने पड़ते हैं, तो अकॉर्डिंग टू योर क्वालिफिकेशंस आप कोई भी थ्री सब्जेक्ट चूज़ करते हो। फॉर एग्जांपल, मैंने बीएससी नॉन मेडिकल की है, तो मैंने बीएससी अगर नॉन मेडिकल की है तो मैं कौन से तीन सब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगी? मैं सिलेक्ट करूँगी मैथ्स को, फिजिक्स को और केमिस्ट्री को। मतलब साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जो टोटल 150 मार्क्स का होता है और हर एक सब्जेक्ट 50 मार्क्स को कैरी करता है। This is the exam pattern for the science master cadre. अब बहुत सारे एग्जाम, uh, मतलब स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन होगा कि फिजिक्स केमिस्ट्री की जगह कोई और सब्जेक्ट हो सकता है, वो आपके ऊपर डिसाइड है। एज जैसे मैंने बताया फाइव सब्जेक्ट होते हैं, फाइव में से कोई भी तीन आपको सिलेक्ट करने होते हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू योर ग्रेजुएशंस। तो इस बात का ध्यान रखना, जो भी आप तीन सब्जेक्ट सिलेक्ट करते हो उसमें से दो में आपकी ग्रेजुएशन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल, मेरे पास एक मैसेज आया था, उस मैसेज में एक बच्चे ने कहा कि मैंने क्या किया था, ग्रेजुएशन में मैथ पढ़ा था, मैंने फिजिक्स पढ़ी थी और मैंने कंप्यूटर पढ़ा था, क्या मैं साइंस का master cadre देने के लिए एलिजिबल हूँ? Then I said yes. क्यों? क्योंकि उसके जो दो सब्जेक्ट्स हैं वो उसने ग्रेजुएशन में कवर किए हुए हैं। मतलब अगर आप साइंस का master cadre देने जा रहे हो और तीन सब्जेक्ट आपको चूज़ करने हैं, उसमें से दो सब्जेक्ट कंपलसरी हैं कि आपके पास ग्रेजुएशन में होनी चाहिए, तो ये स्टूडेंट साइंस का भी master cadre दे सकता है और मैथ का भी master cadre दे सकता है इंडिविजुअल। क्लियर है? साइंस में तो मैथ आएगा ही आएगा, मैथ में ओनली मैथ होता है। आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। तो ये तो थी बेसिक नॉलेज जो हर बच्चे के माइंड में होती है, हर वुड बी टीचर, है ना, वुड बी टीचर के माइंड में होती है कि कैसा सब्जेक्ट हमें लेना है या क्या हमारी एलिजिबिलिटी बनती है एंड ऑल। सेकेंड हम डिस्कस करते हैं कि एग्जाम पैटर्न मैथ का क्या रहने वाला है। देखिए, अगर हम बात करें, मैथ दो सब्जेक्ट में आता है। अगर आप मैथ का master cadre दे रहे हो तब तो कॉमन सेंस मैथ आएगा ही आएगा, और अगर आप साइंस का master cadre दे रहे हो तब भी आपको मैथ पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अभी अभी मैंने बताया साइंस ही एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें तीन सब्जेक्ट कवर होते हैं, हर एक सब्जेक्ट फिफ्टी मार्क्स को लेकर होता है। अगर आप बीएससी नॉन मेडिकल के स्टूडेंट हो तो आपको मैथ वहाँ पर भी करना पड़ेगा, सिंपल। तो मैथ के अकॉर्डिंग पहले बात करते हैं। एग्जाम पैटर्न बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, सबको ऑलरेडी पता है कि मैथ के एग्जाम में क्या होगा जी, वन फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे और वन फिफ्टी क्वेश्चन सारे के सारे किसके होंगे, मैथ के होंगे। और इन वन फिफ्टी क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको वन फिफ्टी मिनट दिए जाएंगे और इन वन फिफ्टी मिनट के अंदर हमने हमारा सारा एग्जाम ख़त्म करना होता है, ठीक है, क्लियर है। वन फिफ्टी क्वेश्चंस हैं, सारे क्वेश्चंस मैथ के होंगे। मैथ का अगर आप एग्जाम दे रहे हो तो साइंस स्टूडेंट मैथ का एग्जाम दे सकते हैं, नो डाउट। और अगर हम बात करें इसके अलावा नेगेटिव मार्किंग नहीं है। In future I can't say anything, but फिलहाल अभी तक नेगेटिव मार्किंग नहीं थी। साइंस, साइंस की अगर हम बात करें तो जैसे मैंने बताया, आप कोई भी तीन सब्जेक्ट चूज़ करते हो according to your qualifications. Just wait for one minute. According to your qualifications आप तीन सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हो, अगर उसमें से एक आप मैथ लेते हो तो आपको फिफ्टी मार्क्स का मैथ कवर करना पड़ेगा। वन मोर क्वेश्चन जो सब स्टूडेंट्स का होता है, क्या मैथ के लिए जो हम सिलेबस करने वाले हैं और साइंस के लिए जो हम मैथ का सिलेबस करेंगे वो दोनों सेम है? जी हाँ, आप अगर मैथ यहाँ पे कवर कर रहे हो, यहाँ पे मैथ कर रहे हो तो दोनों का सिलेबस सेम रहने वाला है, दोनों में कोई भी फ़र्क नहीं है। यहाँ पे वन फिफ्टी मार्क्स के लिए आप तो सारा सिलेबस कवर करोगे और यहाँ पे फिफ्टी मार्क्स के लिए आप लोग सारा सिलेबस कवर करोगे, दोनों का सिलेबस सेम है, कोई भी उसमें डिफरेंस नहीं है। इजी। वन मोर थिंग, यहाँ पे थ्री सब्जेक्ट होंगे जिसमें से हर एक सब्जेक्ट जो है फिफ्टी मार्क्स को कवर करेगा। वन मोर थिंग, यहाँ पे भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। इजी, एग्जाम पैटर्न बहुत सिंपल था, ठीक है। चलो अब हम थोड़ा सा हमारी strategy के ऊपर बढ़ते हैं, जिस चीज़ का आप सबको इंतज़ार था और जिस चीज़ के लिए हमने स्पेशली वीडियो बनाई है, क्योंकि बहुत सारे कन्फ्यूज़न रहती है कि कहाँ से स्टार्ट करें, अ, क्या करें सबसे पहले, कितना टाइम बैठें, कितनी टाइमिंग हमें हमारी स्टडी को देनी है, सिटिंग कितनी होनी चाहिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है, क्योंकि जब भी हम बुक उठाते हैं हम सोचते हैं भी चलो बैठते हैं, तो हमारे पास एक प्रॉपर टाइम टेबल होना चाहिए कि इतने दिन में अगर हमें लगता है कि चलो मॉर्निंग में बिज़ी हूँ, उसके बाद दोपहर के बाद रेस्ट वगैरह करके चार बजे बैठ जाएंगे, तो चार बजे से लेके सात बजे तक दो से तीन घंटे आपको मिनिमम देने हैं। मेरे कहने का ये मतलब नहीं है कि आप चार से सात ही बैठो, मेरे कहने का ये मतलब है कि आप मिनिमम दो से तीन घंटे अपनी स्टडी को अभी से देना शुरू कर दो। ये मेरे कहने का मतलब था। दो से तीन घंटे अभी शुरू करोगे, धीरे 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 इसको इम्प्रूव करेंगे और चार से पाँच तक पहुँचेंगे। जब एग्ज़ाम क्लोज आ गया, नज़दीक आ गया, तो थोड़ा और टाइम देंगे। तो इसको ज़्यादा ही करना है, कम नहीं करना है। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। टाइमिंग मिनिमम स्टार्टिंग में दो से तीन घंटे ज़रूरी है। अगर आप नहीं दे पा रहे, आपकी सीटिंग बिल्कुल नहीं है, मोस्टली जो लेडीज़ मैरिड होती हैं उनकी सीटिंग आफ्टर लॉन्ग टाइम मुश्किल होती है बनाने के, दो तीन घंटे देना मुश्किल है, तो आप कम से भी स्टार्टिंग कर सकते हो। आप हमेशा इस बात को ध्यान रखें कि अगर आप आफ्टर लॉन्ग टाइम पढ़ना शुरू कर रहे हो तो हमेशा पहले एक घंटा दो, धीरे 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 जब हैबिट आपको लगता है कि हाँ जी अब मैं एक घंटा दे पा रहा हूँ, तो उसको इम्प्रूव करके दो घंटे कर दीजिए, आफ्टर that तीन, इस तरीके से उसको बढ़ाते जाइए। स्टार्टिंग में अगर आप आज के दिन सात घंटे बैठ गए तो कल आप पढ़ नहीं पाओगे। This is a very natural thing. So कम से थोड़े थोड़े में ऐड करते जाइए, ठीक है।
तो मिनिमम टाइमिंग आपकी master cadre के लिए सिटिंग कितनी होनी चाहिए, दो से तीन। मैक्सिमम आप कितनी दे पा रहे हो वो टोटली आप पे डिपेंड करता है, that is good for you, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं, जब भी आप पढ़ रहे हो आपका माइंड फ्रेश होना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि मेरा माइंड फ्रेश नहीं है, मैं लगातार एक घंटा पढ़ने के बाद थक जाता हूँ, then I will give you advice, आप five minute, fifteen minute, ten minute, twenty minute break ले लीजिए, नो डाउट, बट आप नेक्स्ट टॉपिक या नेक्स्ट, अ, आप तभी स्टार्ट कीजिए जब आपका माइंड फ्रेश हो। सबसे बड़ी गलती यही होती है, हम ये तो देख लेते हैं कि हमें दो घंटे पढ़ना है, पर क्योंकि हमारा माइंड फ्रेश नहीं होता इसलिए हम उस दो घंटे में क्या करते हैं हमें खुद को नहीं पता चलता। हम जस्ट बैठे हैं, रट्टे लगा रहे हैं, सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे क्योंकि हमारा माइंड ही फ्रेश नहीं है। तो इस चीज़ का हमें प्रॉपर ध्यान रखना है कि हमें तभी बैठना है, इन दो तीन घंटे की वैल्यू तभी पड़ेगी जब हमारा माइंड फ्रेश होगा, ठीक है। नैप ले लीजिए, पाँच मिनट का इधर उधर घूम आइए, कुछ भी कीजिए। मोस्टली एक पैटर्न आप लोग फॉलो किया कीजिए, आप एक घंटा पढ़िए, पहले फिफ्टी फाइव मिनट पढ़ो, उसके बाद फाइव मिनट का एक छोटा सा ब्रेक ले लो। एंड एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस फाइव मिनट के ब्रेक में फ़ोन को तो हाथ मत ही लगाना। मतलब फ़ोन अगर आप पढ़ने के लिए यूज़ कर रहे हो ना तो पढ़ने के लिए ही हाथ लगाओ, अदरवाइज़ हाथ मत लगाना, क्योंकि जब व्हाट्सअप खुलता है या और रील्स खुलती हैं तो फिर वापस आना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। आप क्या करो, थोड़ा बहुत घर का चक्कर लगा लिया, किचन में गए, कुछ खा लिया, लाइक दिस, ये सब कर सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप अपने आप को फ्रेश भी रख सकते हो और स्टडी को लॉन्ग टाइम तक आप कंटिन्यू रख सकते हो, ठीक है जी। ये एक तरीका है स्टडी करने का। तो ये तो हमें पता चल गया कि चलो स्टार्टिंग में इतना टाइम देना है, ज़्यादा भी दे सकते हो, वेरी गुड, ठीक है। तो आगे के चलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें बुक्स, अब हमें ये पता है कि हमें ये सब्जेक्ट पढ़ना है, ये भी पता चल गया कि हमें इस तरीके से पढ़ना है। पहले फिफ्टी फाइव मिनट पढ़ लो, दस मिनट का ब्रेक ले लो, फिर फिफ्टी फाइव मिनट पढ़ लो, फिर दस मिनट का ब्रेक ले लो, है ना। उस ब्रेक में सोना नहीं है, फ़ोन को हाथ नहीं लगाना है, घर का चक्कर लगा लिए, थोड़ा बहुत टहल लिए, इस तरीके से अपना माइंड को रिलैक्स करना है, ठीक है। दूसरी बात, बुक्स, आपको अब क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम पढ़ेंगे कहाँ से, किस चीज़ को हम लोग फॉलो करें। तो सबसे पहली चीज़, आपके पास जो मैथ, math master cadre है, डरा नहीं रही हूँ बट क्लियरली बोल रही हूँ, आप सबको ऑलरेडी पता है, सिलेबस बहुत ज़्यादा वाइड है। इतना वाइड है कि सारी प्लस वन प्लस टू उसमें कवर होती है, सारी ग्रेजुएशन उसमें कवर होती है, कुछ टॉपिक master ऑफ एमएससी के भी कवर होते हैं, ठीक है, एमएससी मैथमेटिक्स के भी कवर होते हैं। तो ये चीज़ तो हमें क्लियर है कि सिलेबस बहुत ज़्यादा है। मिनिमम दो से तीन महीने में तो आपका सिलेबस ख़त्म होगा, क्लियरली बोल रही हूँ, मिनिमम दो से तीन, ठीक है। अगर आप फिर भी एक दिन क्लास लगाई, एक दिन नहीं लगाई, दो दिन लगा ली, फिर चार दिन छोड़ दी, तो फिर तो आप भूल ही जाओ कि आपका सिलेबस कभी कवर भी होगा, ठीक है। तो बेस्ट बुक्स आपको कौन कौन सी फॉलो करनी है? सबसे पहले तो आप प्लस वन और प्लस टू की बुक्स उठा लीजिए। एनसीईआरटी को हाथ मत लगाना, एनसीईआरटी में बहुत कम मतलब प्रैक्टिस क्वेश्चंस नहीं है। आपको अगर सब कुछ क्लियर करना है कि आपका कोई डाउट ही ना बचे, तो आप प्लस वन और प्लस टू की बुक्स उठाइए मॉडर्न की, modern mathematics volume one and volume two करके दो बुक्स आती हैं, दो प्लस वन की होंगी, दो प्लस टू की होंगी। अगर आप टीच करते हैं तो आपको क्लियरली पता होगा कि ये बुक्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, कोई भी आपका इसमें डाउट नहीं बचेगा। प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन ही क्वेश्चन है, एमसीक्यूज भी आपको यहाँ से मिल जाएंगे और लोड ऑफ थिंग्स दैट जो आपको यहाँ से मिल जाएगी, बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, बहुत कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। बल्कि आपका जो सिलेबस है ना, उस सिलेबस में जब आप देखोगे कि हाँ जी मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट लिखा हुआ है और उसके नीचे जो टॉपिक्स लिखे हुए हैं कि इस टॉपिक के आपको ये ये सब टॉपिक करने हैं, वो सारे डिट्टो मॉडर्न के उठा के लिखे हुए हैं, आप चेक कर सकते हो। तो इन दो बुक्स को तो आप फिक्स ही कर लो कि ये तो करनी ही करनी है सारी की सारी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें, आपको ग्रेजुएशन की भी बुक्स ही करनी है। ग्रेजुएशन की बुक्स को आपको उठाना पड़ेगा अगर आप अच्छे से अपनी तैयारी कर सकते हो, क्योंकि अभी तक तो देखो क्लियरली बोल रही हूँ, आपके पास बहुत सारा टाइम है, बहुत सारा टाइम इन द सेंस कि इतना टाइम है कि आप अच्छे से एक एक चीज़ कवर कर सकते हो। एक एडवाइस ले लो छोटी सी कि ये मत सोचो कि नोट्स हैं मेरे पास, ठीक है, इन नोट्स से बाहर कुछ नहीं आएगा, ये गलतफहमी कभी मत डालना। नोट्स के अंदर लिमिटेड होके कभी नहीं पढ़ना चाहिए। जब आपको एक टॉपिक दे दिया, उन्होंने आपको एक मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट का टॉपिक दे दिया, तो इस टॉपिक को अच्छे से स्टडी कर लो ना। क्यों हम जस्ट बिकॉज ऑफ कि ज़्यादा ना पढ़ना पड़े, दो मिनट एक्स्ट्रा ना लग जाए, हम कोई भी टॉपिक स्किप कर देते हैं। ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। प्रीवियस एग्जाम में यही गलती हुई थी। तो मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट को जो टॉपिक है उसके जितने भी सब टॉपिक हैं ये आप प्लस वन प्लस टू से कवर करो। ग्रेजुएशन के टॉपिक ग्रेजुएशन की बुक उठाकर कवर करो। एटलीस्ट एक बार गो थ्रू तो ज़रूर हो जाओ, एक बार नज़र ज़रूर मार लो हर एक चीज़ पे कि हाँ जी ये ऐसे ऐसे था, ताकि एग्ज़ाम में ज़्यादा प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, ठीक है। तो लिमिटेड कभी नहीं होता, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम भी कभी लिमिटेड होते हैं नहीं होते। तो इस चीज़ को समझो, बुक्स को उठाओ, सेल्फ स्टडी करो, इससे बढ़ के कुछ नहीं है और इससे अच्छी तैयारी कभी नहीं हो सकती सीरियसली। तो प्लस वन प्लस टू की मॉडर्न की बुक्स उठाओ, ग्रेजुएशन की आपके पास बुक्स होंगी, अगर नहीं है तो डोंट वरी, उसका सोल्यूशन मैं आपको आगे वाली स्लाइड्स में बताऊंगी, ठीक है। और इसके बाद अगर हम बात करें मैम एमसीक्यू कहाँ से करें, जी बिल्कुल ग्रेजुएशन। अब आपने for example matrices and determinant का टॉपिक था, आपने प्लस टू की बुक से कवर कर लिया, हाँ जी। आपने ग्रेजुएशन की बुक से कवर कर लिया, हाँ जी कर लिया। तो आ जाओ नेक्स्ट, आगे हम डिस्कस करते हैं कि इसके बाद आपको कौन कौन सी बुक्स फॉलो करनी है। R D Sharma objective mathematics, IIT JEE की बुक है और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल बुक है। Dinesh objective mathematics, once again IIT JEE की बुक है और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आप इन दोनों में से कोई भी एक बुक ले सकते हो। प्रीवियस एग्जाम दिनेश की बुक से था, इससे ज़्यादा बड़ी एग्जाम्पल आपको क्या चाहिए। ये वाला एग्ज़ाम दिनेश की बुक से था। सिंपल। कहने का मतलब क्या है, बुक्स उठाओ, पर्टिकुलर लिमिटेड मत रहो, एक बार अपना सारा टॉपिक कवर करो, आपके पास टाइम है, आपको ये करना चाहिए, सिंपल, ठीक है। तो ये मैंने कुछ पर्टिकुलर बुक्स बताई। Plus one plus two mathematics modern की होनी चाहिए, ग्रेजुएशन की बुक्स, ठीक है, आर डी शर्मा और दिनेश मैथमेटिक्स, इन दोनों में से आपको ये कवर कर सकते हो। इनसे आपको प्लस वन और प्लस टू के बहुत सारे अच्छे लेवल के एमसीक्यूज़ मिल जाएंगे, ट्रिक्स मिल जाएंगी, अलॉट ऑफ थिंग्स, ठीक है। ग्रेजुएशन के जो एमसीक्यूज़ होंगे उनके लिए मैं आपको हेल्प करूँगी। ग्रेजुएशन के एमसीक्यूज़ आपको इस चैनल से ईजिली मिल जाएंगे, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इनके लिए कोई स्पेसिफिक बुक नहीं है, क्लियरली नहीं है स्पेसिफिक बुक। तो I will help you for questions, graduation के क्वेश्चंस, ठीक है। अब आपके पास सामने क्वेश्चन आता है कि चलो ये सब कुछ तो ठीक है मैम, तो क्या coaching ले? तो मैं आपको एक क्लियर बात बताऊं, self study is the best thing, ठीक है। आप coaching लेना चाहते हो, ये आपकी प्रेफरेंस है, आपको जैसे कंफर्टेबल लगता है आप वैसे स्टडी करो, बट आपके अकॉर्डिंग अगर आप कोई coaching ले भी रहे हो, क्लियरली बता रही हूँ, फॉर एग्जांपल आप coaching ले भी रहे हो, वेरी गुड, आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो रही है, आपको अच्छे मॉक टेस्ट मिल रहे हैं, सब कुछ अच्छे से मिल रहा है, very good, but don't forget to do these things. ये करना मत भूलना। coaching लो ना लो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी फाइनेंशियल, आपकी मेंटल, आपकी सेटिस्फेक्शन, उन सब चीज़ों पे डिपेंड करता है। बट सेल्फ स्टडी के लिए बुक्स को उठाना मत भूलना। अगर आप वीडियो लेक्चर्स को देख रहे हो ना, अगर आप चार से पाँच घंटे पढ़ रहे हो तो वीडियो लेक्चर्स को दो से तीन घंटे से ज़्यादा टाइम मत दो। सारा टाइम अगर हम वीडियोस को देखते हैं तो हम नहीं सीख पाते हैं, प्रैक्टिस के साथ ही आप सीख पाते हो। अगर आप चार से पाँच घंटे पढ़ते हो, तीन घंटे दो घंटे क्लासेस लगाओ, उसके बाद रिवीजन करो, उसके बाद एक घंटा एमसीक्यूज करो, दैट्स इट। समझ रहे हो? तो coaching करो ना करो, that is totally depend on you, but don't forget to do self study with the help of books.
ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें हमारी strategy क्या रहने वाली है, इस चैनल की strategy क्या रहने वाली है, इस यूट्यूब चैनल पर आपको क्या मिलने वाला है। देखिए इस यूट्यूब चैनल पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक टॉपिक की एग्जांपल लेती हूँ। For example matrices and determinant एक टॉपिक है, ठीक है। मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट सबसे पहले आपको हम कवर करवाएंगे प्लस टू की बुक से। प्लस टू की मॉडर्न की बुक मैं क्लियरली बोल रही हूँ, मैं यहाँ से ऐसे नहीं कहूँगी कि मैं खुद करवा रही हूँ, क्योंकि खुद मैंने मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट नहीं बनाया। तो मैं यहाँ से क्लियर हूँ कि मैं आपको मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट करवाऊंगी सबसे पहले प्लस टू की मॉडर्न की बुक से, और वहाँ पे जो भी चीज़ें हैं एक एक point with the help of YouTube classes आपके साथ शेयर किया जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद मैं ग्रेजुएशन की बुक उठाऊंगी, आपके सिलेबस के टॉपिक के अकॉर्डिंग जो जो चैप्टर आपका ग्रेजुएशन की बुक में है वो सारे मैं आपको यूट्यूब क्लासेस के अकॉर्डिंग करवाऊंगी। फिर हम टॉपिक ख़त्म करने के बाद एक रिवीजन, रिवीजन नहीं बोल सकते, ट्रिक्स बोल सकते हो, जो आपको सही लगे एक नाम दे देंगे, ठीक है। एक क्लास लगाएंगे जिसमें हम रिवाइज भी करेंगे और ट्रिक्स को भी डिस्कस करेंगे, और मैं बहुत क्लियरली वो बोल रही हूँ कि उसके लिए मैं आर डी शर्मा और दिनेश की बुक्स को यूज़ करूँगी। क्लियर? क्यों कर रही हूँ मैं ये, अ, के बुक्स को क्यों लेके आ रही हूँ, क्योंकि प्रीवियस एग्ज़ाम दिनेश की बुक से था। हर एक बार क्या होता है, एग्ज़ाम का लेवल प्रीवियस एग्ज़ाम से हट के आता है। मैं अपनी तरफ से आपको एमसीक्यूज़ बना के दे दूँ, बट एग्ज़ाम में आ रहा है बुक्स से, तो हम किसको, बुक्स को ही लेके चलेंगे। हर बार एग्ज़ाम बुक्स से आता है, तो इस चीज़ को नेगेटिव नहीं, इस चीज़ को पॉजिटिव की तरह देखो कि आपको सब कुछ बुक्स से ही मिल सकता है, ठीक है। क्लियर? तो हम सबसे पहले प्लस टू की बुक्स को से अपना टॉपिक कवर करेंगे। आफ्टर that YouTube class के में ही आपको ग्रेजुएशन, इस तरीके से सारा टॉपिक करने के बाद with the help of tricks और बहुत सारे एमसीक्यूज़ भी मैं आपको आर डी शर्मा और दिनेश की बुक से कवर करवाऊंगी। ग्रे-, ग्रेजुएशन के लिए आपको स्पेशली अच्छे एमसीक्यूज़ मिलेंगे, वो भी मैं लेके आऊँगी। I hope clear हुआ कि हमारी इस यूट्यूब चैनल की क्या strategy होने वाली है। रेगुलरली आपकी क्लास जो है वो लाइव लगेगी। अभी मैं टाइम फिक्स नहीं कर पा रही हूँ लाइव क्लासेस का, ठीक है। सो इसलिए एक बार कल, अ, six P M, six P M आपकी क्लास लाइव होगी, जिसमें हम पहला चैप्टर डिस्कस करेंगे। यहाँ पे लिख रही हूँ मैं, I think so और पेज नहीं है, है sorry, six P M tomorrow हम हमारा सिलेबस शुरू करेंगे, जिसमें सबसे पहला चैप्टर होगा कॉम्प्लेक्स नंबर्स।
तो सबसे पहले कॉम्प्लेक्स नंबर्स प्लस वन की बुक से कवर किया जाएगा, ग्रेजुएशन में इसका कोई पार्ट नहीं है। आफ्टर दैट दिनेश और आर डी शर्मा से आपके साथ ट्रिक्स और जो भी इम्पोर्टेंट, अ, नोट्स होंगे वो आपके साथ शेयर किए जाएंगे। और अगर आपको लगता है मैम हमारे पास बुक्स नहीं है तो हम क्या करें, आपको जो भी प्रेजेंटेशन यहाँ पे बनेगी प्लस जो भी एम सी क्यूज़ मेरे पास होंगे मैं उनकी पी डी एफ्स आपको शेयर करूँगी इन द Telegram Group, ठीक है। एक मेरे को मैसेज आया था, पंजाबी आ गई, हाँ जी, एक मेरे पास मैसेज आया था एक स्टूडेंट का, उन्होंने कहा था कि साथ ही में टेस्ट भी शुरू कर देना। देखिए उसके बारे में फ़िलहाल श्योर नहीं हूँ, थोड़ी सी हमारी सीटिंग बनने दे, थोड़ी सी आप अपनी सीटिंग बनाएं, हम अपनी रेगुलर हो जाते हैं थोड़ा सा क्लासेस को लेकर, आफ्टर दैट हम टेस्ट भी शुरू कर देंगे। बट इस चीज़ को अब हम अभी से कुछ नहीं कह सकते, but in the future I will hundred and ten percent sure कि टेस्ट आपके होंगे ज़रूर। क्लियर है जी, समझ में आया हमारी strategy क्या रहने वाली है और कैसे हम लोग तैयारी शुरू करने वाले हैं। तो अगर आपको लगता है कि मैम हम इतना नहीं कर पाएंगे, अगर आप कर पा रहे हो तो वेल डन। अगर आपको लग रहा है कि मैम हम इतना नहीं कर पा रहे हैं कि पहले प्लस टू फिर ग्रेजुएशन फिर पढ़ना, हम मैरिड हैं, हम इतना नहीं टाइम दे पा रहे, जो कुछ भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, टाइम शॉर्टेज आता है, इतना वाइड टाइम आपके पास नहीं है, तो आपको क्या करना है, क्लासेस को अटेंड करना है। बता रही हूँ मैं, एक घंटा लगाओ, लाइव क्लास लगाओ, नेक्स्ट वन आवर, सॉरी, हाँ जी, एक घंटा लाइव क्लास लगाओ, नेक्स्ट वन आवर उसकी रिवीजन करो, उसके बाद एमसीक्यूज़ को सॉल्व करो। ये आपका काम है, पर ये आपको रोज़ करना पड़ेगा, this is compulsory for you, ठीक है। सो आपको कहीं पे भी लिमिटेड होके नहीं रहना है। एक बार गो थ्रू हमारे चैनल के थ्रू आप ज़रूर होंगे। I will try my best कि कोई भी चीज़ आपकी छूटे नहीं और सब कुछ आपका कंप्लीट करवाया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस हो सके। वाइड सिलेबस आपका है, जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। आई होप ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, but still if you have any kind of doubt you can ask in the comment section. So you can ask in the comment section. कोई भी आपका डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल शाम छः बजे आपको, अ, मॉर्निंग ही लाइव का लिंक मिल जाएगा Telegram Group में, और छः बजे हमारी क्लास होगी। क्लियर है? I hope everything is clear. So thank you so much. Share, like और सब्सक्राइब करना मत भूलना। Take care.